आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
प्रश्न दिया गया है, यदि तीन का घात इकसठ हजार दो सौ चौरासी को पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेष x बचता है, और यदि चार सौ छियानवे को छः से विभाजित किया जाता है तो y शेष बचता है। दो एक्स माइनस वाई का मान ज्ञात करें। हमें पहला दिया गया है कितना, तीन का पावर, तीन का घात कितना दिया गया है इकसठ हजार दो सौ चौरासी, और इसको भाग कितने से किया गया है, पाँच से। अगर हम देखते हैं यहाँ पर हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि तीन का वर्ग और इसका पावर कितना हो जाएगा, दो से भाग दे सकते हैं, तीन निकन तीन, दो तिया छः हो जाएगा, फिर दो छंग बारह हो जाएगा, दो चौक आठ हो जाएगा। अब हम देखते हैं दो दूना चार, तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं तीस हज़ार छः सौ बयालीस बटे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब तीन का वर्ग कितना होता है, नौ होता है, तो नौ और इसका घात कितना हो जाएगा यहाँ पर तीस हज़ार छः सौ बयालीस हो जाएगा। भाग हम किससे दे रहे हैं, पाँच से दे रहे हैं। भाग अगर पाँच से देते हैं तो हम यहाँ पर देख लेते हैं दस को क्या लिख सकते हैं इसके बाद, इस दस नौ को हम क्या लिख सकते हैं, दस माइनस एक लिख सकते हैं। दस माइनस एक का वर्ग करेंगे तो कितना है यहाँ पर कि घात देखते हैं तो कितना है यहाँ पर तीस छः सौ बयालीस है। भाग कर देते हैं पाँच से, पाँच से भाग करेंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, ये तो पूरा पूरा चला जाएगा, यहाँ तो शेषफल जीरो होगा, माइनस एक की घात हो जाएगा हमारे पास तीस हज़ार छः सौ बयालीस। अब तीस हज़ार छः सौ बयालीस को देखते हैं तो एक सम संख्या है, सम संख्या है, सम संख्या का मतलब ये होता है जो दो से विभाजित, और दो से विभाजित का कैसे पता चलेगा कि अंतिम डिजिट को, अंतिम अंक को यहाँ पर दो से भाग करना होगा, दो से भाग चलते हैं तो यहाँ पर सम हो जाएगा। और अगर माइनस एक की पावर कोई सम संख्या दी गई है तो ये आता है प्लस वन, तो बराबर कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। ये वैल्यू किसकी है, ये एक्स की है, एक्स से बचता है तो एक्स बराबर हमारे पास क्या आ गया, वन आ जाता है। इसी तरह हम देखते हैं चार सौ छियानवे को छः से भाग देना है, चार सौ छियानवे भाग छः से अगर हम देते हैं तो बराबर कितना आता है, तो छः से तो भाग दे सकते हैं हम इसको डायरेक्टली, छः अट्ठे अड़तालीस हो जाएगा, बचेगा एक और छः। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारे पास शेषफल रहेगा वो रहेगा छः अट्ठे अड़तालीस, एक और छः, छः दूना बारह, यानी बराबर आ जाएगा चार। तो y बराबर कितना हो गया, चार हो गया। प्रश्न में क्या पूछा गया है, प्रश्न में पूछा गया है दो एक्स माइनस वाई, तो दो एक्स माइनस वाई बराबर क्या रहेगा, तो दो गुना एक्स की वैल्यू एक है, माइनस वाई यानी माइनस का चार बराबर दो माइनस चार बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, वो भी किसका, माइनस का। तो माइनस दो इसका हमारा उत्तर रहा है, माइनस दो। अगर हम इसको ऑप्शन में देखते हैं तो ऑप्शन में कह सकते हैं ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही उत्तर रहा है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।